सबको मेरी तरफ से नमस्कार भाई। अगर आप SSC CGL की CHSL, MTS, GD, CPO किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, RRB, NTPC की तैयारी कर रहे हो और Current Affairs का सेशन आपको अच्छे से कवर करना, अच्छे से कवर करने का मतलब ये नहीं कि मैं च-, एक ही महीने की वीडियो को 10 घंटे में, 6 घंटे में, 5 घंटे में करा रहा हूँ या डेली एक एक घंटा करा रहा हूँ, नहीं, कंसाइज वे में आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं मेरे भाई। मैथ भी पढ़ना पड़ता है, इंग्लिश भी पढ़ना पड़ता है, रीजनिंग होता है, फिर जीएस में भी सब कुछ पढ़ना होता है, history, polity, geography, static GK, उसके अलावा बहुत सारा पोर्शन होता है आपका, फिर साइंस का पोर्शन होता है, biology, botany, zoology, physics, chemistry, सब कुछ पढ़ना होता है आपको। और उसमें फिर Current Affairs का सेशन हो जाता है। Current Affairs से एक या दो क्वेश्चन आता है आपका एसएससी एग्जाम्स में मेनली। अगर आप उसको डेली एक एक घंटा पढ़ रहे हो तो आप बेवकूफ हो, समझ जाओ, आप भीड़ में बहुत पीछे रह गए हो भाई। Current Affairs का सेशन आपको कंसाइज वे में पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, और ठीक है, मैं आपको उतना कराऊँगा कि जितना आपके एग्जाम के लिए नीडेड है, जितना सफिशिएंट है। अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है तो ये मान लो आपकी बात बन गई, और यहाँ से क्वेश्चन नहीं आपसे अटेम्प्ट होता और कोई दूसरा आपका कॉम्पिटिटिव है जो वो अगर अटेम्प्ट कर पा रहा है तो ये मान लो वो Current Affairs ही पढ़ रहा था फिर भाई, उसकी दूसरे एग्जाम की तैयारी नहीं थी, दूसरे जो सब्जेक्ट थे उसके मैथ, रीजनिंग वो वीक रह गए, वो सिलेक्शन नहीं ले पाएगा। तो आपको एक बैलेंस अप्रोच के साथ तैयारी करनी है मेरे भाई, ये बात ध्यान से सुनो मेरी। बैलेंस अप्रोच से Current Affairs के सेशन को उतना ही टाइम देना है जितना देना चाहिए और जितना नीडेड है, जितना सफिशियंट है वही चाहिए भाई, ठीक है। तो बात करते हैं आज Current Affairs के सेशन की। मई का सेशन शुरू करूंगा, 3 से 4 मैक्सिमम वीडियो आएंगी, 20-20 मिनट के आसपास लगभग। छोटी वीडियो रखूंगा कि एक वीडियो आप 20 मिनट की देख पाओ, फिर 20 मिनट की देख पाओ और अच्छे से रिवाइज कर पाओ। चीजों को रेलिवेंट रखूंगा, चीजों को बिल्कुल अच्छे से आपको समझ में आए उतना रखूंगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं Current Affairs के सेशन की, बिल्कुल रेलिवेंसी के साथ, एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच के साथ शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं भाई Current Affairs के सेशन की। अपने नोट्स को साथ बनाते हुए चलना, अपनी कॉपी में नोट डाउन करते हुए चलना चीजों को, अपने हैंड रिटन नोट्स खुद बनाओगे ना, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, थोड़ा शॉर्ट वे में बना सकते हो, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन बहुत ज्यादा एफिशिएंट रहेगा वो आपके लिए। बहुत ज्यादा एक स्मार्ट अप्रोच है वो एग्जाम को क्लियर करने की, क्योंकि आपके खुद के हैंड रिटन नोट्स है, बार बार रिवाइज कर सकते हो आप, ठीक है। तो मैं तो रिकमेंड करता हूं हैंड रिटन नोट्स बना के रखो अपने, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs सेशन की। बात करते हैं परिवर्तन चिंतन के बारे में। जो परिवर्तन चिंतन है ये क्या हुआ है अभी भाई? परिवर्तन चिंतन एक ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन हुआ है, समझ सकते हो ना, brainstorming session. Indian army, navy, हमारी फिर एयरफोर्स, इन तीनों के चीफ थे हमारे, और साथ में हमारे थे chief of defence staff, chief of defence staff CDS थे हमारे। उनका नाम क्या है अभी जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है उनका नाम हमारा अनिल कुमार चौहान, अनिल कुमार चौहान। ये हमारे सीडीएस अभी इनकी अध्यक्षता में ये परिवर्तन चिंतन हुआ, एक ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन है, याद रहे क्या ये ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन है किसके लिए? आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के लिए, उन पे और बेटर प्रोडक्टिविटी के लिए और आगे चीजों को कैसे बेटर किया जा सकता, उसके ऊपर एक सेशन था जिसका नाम है परिवर्तन चिंतन, जो दिल्ली में हुआ। सीडीएस कौन है हमारे? अनिल कुमार चौहान, उनकी अध्यक्षता में हुआ। और अब आप मेरे को बता दो कि जो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स की मैं अभी बात कर रहा हूं, ये air force day, army day, navy day कब सेलिब्रेट किया जाता है मेरे भाई? ध्यान रहे ये बात, ठीक है। ये मेरे को बताना आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तब तक मैं नेक्स्ट पार्ट में चलता हूं। पुलित्जर अवार्ड सभी न्यूज में थे, पुलित्जर अवार्ड्स न्यूज में थे, तो आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि किसको मिला, ये पूछा जाएगा कि किससे रिलेटेड है। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहां से। आप एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आकर देख लो, आपको यही मिलेगा देखने को कि पुलित्जर अवार्ड है ना जो, वो किस कैटेगरी में दिया जाता है और कौन देता है, ध्यान रहे किस कैटेगरी में दिया जाता है। यह दिया जाता है आपको लिटरेचर और जर्नलिज्म में। किस में दिया जाता है? लिटरेचर और जर्नलिज्म में दिया जाता है मेरे भाई, ठीक है। लिटरेचर और जर्नलिज्म में दिया जाता है। ये जैसे ड्रामा हो गया हमारा, पोएट्री हो गया, अब तो म्यूजिक में भी देने लगे इसको, ठीक है, म्यूजिक हो गया, स्टोरी टेलिंग हो गया, उसमें दिया जाता है। तो ये कैटेगरी पूछी जाती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लो, कॉपी में नोट कर लो, ठीक है। पुलित्जर अवार्ड देता कौन है इसको? तो यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम क्या है? कोलंबिया यूनिवर्सिटी। कोलंबिया यूनिवर्सिटी आपने सुना होगा, बड़ी पॉपुलर यूनिवर्सिटी है कोलंबिया यूनिवर्सिटी। तो वहां ये यूनिवर्सिटी देती है इसको, ठीक है। पुलित्जर जो अवार्ड है ना वो किसने एस्टेब्लिश किया था? तो ये किया था जोसेफ पुलित्जर नाम का एक बंदा था, उसने क्या किया था, जो डोनेशन दिया था यूनिवर्सिटी को, तो उसके नाम पे ये अवार्ड शुरू किया गया था, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी, आर्मी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है मेरे भाई? आर्मी डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, कब सेलिब्रेट किया जाता है बताओ ना मेरे को। आर्मी डे किया जाता है आपको हर साल पंद्रह जनवरी को, पंद्रह पंद्रह फिफ्टीन जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। नेवी डे कब किया जाता है? नेवी डे किया जाता है हर साल चार दिसंबर को। और एयरफोर्स डे कब किया जाता है? आठ अक्टूबर को, क्योंकि आठ अक्टूबर उन्नीस सौ बत्तीस को क्या किया गया था? आठ अक्टूबर उन्नीस सौ बत्तीस को भारत में पहली बार किसी जहाज ने उड़ान भरी थी, ठीक है। टाटा एयरलाइंस का नाम सुना है ना, तो उस टाइम पे ही थी वो। और उस अभी रिसेंटली फिर एयर इंडिया को एक्वायर किया था इन्होंने, तो बिल्कुल एक टर्न अराउंड हुआ था इवेंट्स का, ठीक है। तो याद रहे आठ अक्टूबर को, आठ अक्टूबर उन्नीस सौ बत्तीस को पहली उड़ान भरी गई थी भारत में अंग्रेजों के टाइम पे। एयरफोर्स डे इसी के उपलक्ष्य में आठ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो बात करते हैं, तीनों याद रखने, आर्मी डे पंद्रह जनवरी को, नेवी डे चार दिसंबर को और एयरफोर्स डे कब होता है? आठ अक्टूबर को। आगे बढ़ते हैं, पुलित्जर अवार्ड्स का मैंने बताया, अब और आगे बढ़ते हैं। इंटरनेशनल नर्सेज डे बारह मई को, मई का महीने में बारह मई को बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है, इंटरनेशनल नर्सेज डे बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है, ठीक है। अब की बार का थीम क्या है? Our nurses our future. हम जो नर्सेज आप हॉस्पिटल में जाओगे तो बहुत ज्यादा मेहनत करती हैं, नाइट शिफ्ट होती हैं, डे शिफ्ट होती हैं, इनकी मिक्स शिफ्ट चलती है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा एक मतलब ऐसा प्रोफेशन है जो केयरिंग वाला भी है और स्ट्रगल वाला करियर ऐसा करियर ही है, ठीक है। तो इंटरनेशनल नर्सेज डे उनको सेलिब्रेट करने के लिए 12 मई को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। कब किया जाता है? 12 मई को सेलिब्रेट किया जाता है हमारा international nurses day. Our nurses our future अब की बार क्या क्या थीम है, ये कैसे सेलिब्रेट किया जाता है, क्यों? क्योंकि जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल थी ना, क्या थी? फ्लोरेंस नाइटिंगेल, ये नाम सुना होगा आपने कहीं ना कहीं, पक्का सुना होगा, इंग्लिश की बुक्स वगैरह में भी पहले आता था ये नाम, आप जब सेवन्थ एट्थ ऐसी इन क्लास में होते थे। तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल उनको बोला जाता है फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग। क्या बोला जाता है उनको मेरे भाई? फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग, ठीक है, फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग बोला जाता है फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। ये बोला क्यों जाता है? क्योंकि जो क्रीमियन वार हुए थे ना मेरे भाई, क्या हुआ था? क्रीमियन वार हुए थे ना अठारह सौ तिरपन से लेके 1856 के बीच में, यहाँ पे लड़ाई होती थी। तो रात को जो वहाँ पे सैनिक होते थे, सोल्जर्स होते थे, वो इंजर्ड होते थे, तो ये क्या करती थी, लैंप लेके जाती थी और एक एक सोल्जर्स को देख के उनका ट्रीटमेंट करती थी, इलाज करती थी। इसलिए उस वजह से इनको पता क्या नाम दे दिया गया, उस वजह से इनको एक नाम दिया गया जिसको हम क्या बोलते हैं, the lady with the lamp. क्या बोला गया इनको? The lady with the lamp, ठीक है, ये इनको नाम दिया गया, ये इनको एक उपाधि दी गई, ठीक है, याद रहे, एक्रोनिम दिया गया इनको। ये इंटरनेशनल नर्सिंग डे 12 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। अब की बार का जो थीम है वो क्या, our nurses our future, the lady with the lamp या फ्लोरेंस नाइटिंगेल, जिनको फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग बोला जाता है, ये भी याद रखना है आपको। और इन्हीं के सेलिब्रेशन में, इन्हीं के बर्थडे सेलिब्रेशन में क्या है, ये 12 मई को चुना गया है। क्रीमियन वॉर हुए थे अठारह सौ तिरपन से छप्पन के बीच में, उस टाइम पे इन्होंने सोल्जर्स की ट्रीटमेंट की थी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं इंडिया और ओमान। इंडिया और ओमान ने एक कोलैबोरेशन किया। ओमान एक कंट्री आपको पता ही है, गल्फ कंट्रीज में आती है उनमें। तो collaboration on shark and ray, shark and ray के ऊपर कोलैबोरेशन किया जाएगा, रिसर्च किया जाएगा। शार्क एंड रे ये क्या है भाई? शार्क एंड रे ये क्या है? ये हमारी फिश होती है। शार्क का नाम सुना ही होगा आपने, शार्क जैसा माइंड, तो ऐसे सुना होगा ना आपने। तो शार्क एंड रे ये क्या है? फिश की टाइप होती है हमारी, ठीक है, तो ध्यान रहे। तो इंडिया और ओमान ने कोलैबोरेशन किया शार्क एंड रे पे अरबियन सी में। अरबियन सी में समझ रहे हो ना, अरब सागर में, वहां पे क्या किया जाएगा, रिसर्च किया जाएगा शार्क एंड रे के ऊपर, ठीक है। और इसको इंडिया की तरफ से कौन सा इंस्टीट्यूट है जो लीड करेगा, जो पूछा भी जाता है एग्जाम में, तो वो होता है Indian council of agriculture research ICAR, जिसके हेडक्वार्टर दिल्ली में है। उसके अंडर एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है सीएमएफआरआई, मतलब central marine fisheries research institute. मैं लिख भी देता हूं आपके लिए, इंपॉर्टेंट है। SSC CGL 2022 उठाओगे ना, ऐसे ही डायरेक्टली इंस्टीट्यूट दिए गए थे और उसमें मैचिंग करा ली थी और थोड़ा सा मतलब आउट ऑफ ट्रेंड इंस्टीट्यूट दिए गए थे, ठीक है। तो आपको वो मैं सारे इंस्टीट्यूट है जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो सबके हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ पे वो लोकेटेड है, मैं अलग से वीडियो में बताऊंगा आपको, ठीक है। तो CMFRI central marine fisheries research institute, central marine fisheries research इंस्टीट्यूट, ठीक है, ये ध्यान रहे। ये कहाँ पे है? ये हमारा मुंबई में है। मुंबई में अंधेरी नाम की जगह सुनी होगी आपने, जहाँ पे एक्टर वैक्टर घूमते रहते हैं। तो मुंबई, मुंबई में लोकेटेड है। ये इसको क्या करेगा? लीड करेगा इंडिया की तरफ से, ठीक है। शार्क्स के बारे में बड़ी खास बात है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है शार्क्स के बारे में कि ये पूछा जाता है इनके बारे में कि जो शार्क्स होती है ना हमारी शार्क्स, इनमें हड्डियां नहीं होती, नो बोन्स, इनमें हड्डियां नहीं होती मेरे भाई। इनमें क्या होता है? ओनली इनकी जो बॉडी है ना वो किससे बनी होती है? वो कार्टिलेज से बनी होती है, ठीक है। ये बड़ा फेमस क्वेश्चन है जो शार्क से पूछा जाता है मल्टीपल एमसी फॉर्मेट, एमसीक्यू फॉर्मेट में कि जो शार्क्स है ना इनकी हड्डियां नहीं होती, नो बोन्स, ओनली कार्टिलेज होते हैं। क्या होते हैं? कार्टिलेज। और जो फिश है, हम फिश की बात कर रहे हैं तो इनकी स्टडी को क्या बोला जाता है मेरे भाई? ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में इंग्लिश में बोला जाता है, पूछा जाता है। और मेरे पास एक्सपीरियंस है एग्जाम को कई बार अच्छे से क्लियर करने का, बहुत सारे एग्जाम क्लियर करने का, और क्या-क्या चीजें पूछी जाती है एग्जाम ओरिएंटेड मैं आपको बता सकता हूं, तुरंत देखते ही बता सकता हूं कि ये एग्जाम के लिए रेलिवेंट है या नहीं है। तो जैसे मैंने अभी फिशिज की बात की, मैं बात अभी जीएस जीके की Current Affairs की कर रहा हूं, लेकिन मेरे को इंग्लिश का एक वर्ड याद आ गया तुरंत, उसको बोलते हैं इक्थियोलॉजी। इक्थियोलॉजी किसको बोलते हैं? फीसीज की स्टडी को बोलते हैं इक्थियोलॉजी। या, याद रहे क्या बोलते हैं? इक्थियोलॉजी। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लो, कॉपी में सारी चीजें लिख लो मेरे भाई, थोड़ा सा टाइम लगेगा, पांच मिनट एक्स्ट्रा, लेकिन अपने हाथ से लिख लोगे, बार बार रिवाइज करने में बहुत फायदा मिलेगा, सही बता रहा हूं मैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इक्थियोलॉजी के बारे में बात हो गया, अब बात करते हैं हम, हम्म, हाँ, national federation senior athletic championship, ये चैंपियनशिप हुई है भाई, फेडरेशन कप भी बोल देते हैं इसको। ये एथलेटिक्स की चैंपियनशिप है जो नेशनल लेवल पे ये हुई है। कहाँ पे हुई है मेरे भाई? ये ये हुई है अब की बार भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर में बहुत सारे इवेंट हुए, जैसे हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था कुछ टाइम पहले, ऐसे ही अब की बार ये कहाँ पे हुई है? भुवनेश्वर में हुई है। भुवनेश्वर कहाँ पे है आपको पता ही होगा, उड़ीसा में है। भुवनेश्वर कहाँ? उड़ीसा की कैपिटल है। तो वहां पे इसको क्या किया गया आपकी बार, वहां पे इसको कंडक्ट करा गया है, ठीक है। और एथलेटिक्स क्या होता है? एथलेटिक्स और एथलीट में बहुत सारे लोग ही कंफ्यूज रहते हैं। तो एथलेटिक्स क्या होता है? एथलेटिक्स होता है मेरे भाई, जैसे कोई भी, जैसे नीरज चोपड़ा हमारे भाई, नीरज चोपड़ा जेवलिन थ्रो में है, ऐसे ही गेम होता है ट्रिपल जंप, अलग अलग इवेंट होते हैं इसमें, जैसे डिस्कस थ्रो होता है, तो बहुत सारे इवेंट को मिला के एक एथलेटिक्स का गेम बनता है, ठीक है। अलग अलग टाइप के इवेंट होते हैं इसमें, तो याद रहे एथलेटिक्स में बहुत अलग अलग टाइप के इवेंट होते हैं। जेवलिन थ्रो हो गया, डिस्कस थ्रो हो गया हमारा, और मैराथन हो गया, तो अलग अलग इवेंट होते हैं एथलेटिक्स में। तो इनकी एक नेशनल चैंपियनशिप कंडक्ट कराई गई है जो हर साल कराई जाती है। नीरज चोपड़ा से आप रिलेट कर सकते हो कि जैसे जेवलिन थ्रो, तो एक ऐसे ऐसे इवेंट होते हैं इसमें। ये उड़ीसा भुवनेश्वर में कंडक्ट कराई गई है, ठीक है। विमेन ट्रिपल जंप, अब इसमें देखो खास बात क्या है, विमेन में ट्रिपल जंप, फिर जेवलिन थ्रो में और 400 मीटर हर्डल्स में, तीन कैटेगरी में बड़ा इंपॉर्टेंट है जो पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में, ठीक है। तो ट्रिपल जंप में किन्होंने जीता? तो ट्रिपल जंप में जिन्होंने जीता उनका नाम पता है क्या? उनका नाम है मलाला अनुषा। मलाला अनुषा उनका नाम है, याद रखना, ये मलाला अनुषा नाम याद रखना है। जेवलिन थ्रो में किसने जीता? जेवलिन थ्रो में जीता है रश्मि के ने, रश्मि के ने। जेवलिन थ्रो के सुपरस्टार तो हमारे नीरज चोपड़ा हैं ही, लेकिन विमेन कैटेगरी में आपके पास सुपरस्टार कौन बनी है? रश्मि के, याद रहे। और 400 मीटर हर्डल्स में किसने जीता? उनका नाम है वीरपाल कौर। क्या नाम है? वीरपाल कौर, ये नाम है भाई, याद रहे, ठीक है। क्या नाम है? वीरपाल कौर। मैन 400 मीटर हर्डल्स में भी इंपॉर्टेंट नाम है, जिनका नाम क्या है? संतोष कुमार। क्या नाम है? संतोष कुमार। तो ये नाम आप तीन चार बार रिवाइज कर लेना, दिमाग में फिट हो जाएंगे, एग्जाम में आएगा ऑप्शन तो एलिमिनेट कर पाओगे ऑप्शन, ठीक है। तो ट्रिपल जंप में किन्होंने जीता? मलाला अनुषा ने जीता। जेवलिन थ्रो में रश्मि के ने जीता, और हमारा फोर फोर हंड्रेड जो मीटर हर्डल्स है वीमेन कैटेगरी में वीरपाल कौर ने जीता, लेकिन मैन कैटेगरी में 400 मीटर हर्डल्स में संतोष कुमार ने जीता। और एक और इंपॉर्टेंट नाम बच गया, आबा खतुआ। आबा खतुआ ने क्या किया भाई? आबा खतुआ ने शॉट पुट में, शॉट पुट भी इसका एक इवेंट होता है, शॉट पुट में 18.41 मीटर थ्रो किया, ठीक है। और इन्होंने यहाँ पे क्या जीता है? गोल्ड जीता है। क्या जीता है? गोल्ड जीता है, याद रहे, आबा खतुआ ने भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम, आगे बात करेंगे वर्ल्ड फुटबॉल डे की। वर्ल्ड फुटबॉल डे भाई बड़ा न्यूज में है, क्यों? क्योंकि रिसेंटली यूनाइटेड नेशन ने, यूनाइटेड नेशन ने क्या किया है, 25 मई को, 25 मई को मेरे भाई क्या किया है, वर्ल्ड फुटबॉल डे डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। वर्ल्ड फुटबॉल डे 25 मई को हर साल सेलिब्रेट किया जाएगा। फुटबॉल दुनिया का शायद सबसे मतलब फेमस गेम है, इतनी कंट्रीज में खेला जाता है, तो इसको एक डेडिकेटेड डे हर साल सेलिब्रेट करने के लिए 25 मई यूनाइटेड नेशन ने डिक्लेयर किया अभी, ठीक है। खास बात है, 25 मई ही क्यों चुना गया मेरे भाई, ये, ये 25 मई ये क्यों चुना गया? क्योंकि 1924, 25 मई 1924 के अगर आप बात करोगे तो 1924 के जो ओलंपिक्स गेम्स हुए थे ना, वो पेरिस में हुए थे, और उसी का एक हिस्सा रखते हुए इंटरनेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट पहली बार कंडक्ट कराया, कराया गया था, ठीक है। अलग-अलग कंट्रीज के बीच में पहली बार इंटरनेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट 25 मई 1924 को कंडक्ट कराया गया था as a part of Olympics 1924 Paris, ठीक है। तो ये बात ध्यान रहे, इसलिए 25 मई को चुना गया और 1924 में ये टूर्नामेंट कराया गया था, तो ये भी पूछ सकते हैं आपसे। अब बात करते हैं फुटबॉल को जो कंडक्ट करती है पूरी दुनिया में body, apex body, highest body, वो कौन सी है? वो है फीफा। फीफा कंडक्ट करती है। इसके हेडक्वार्टर कहाँ है, जल्दी जल्दी बता दो मेरे को। फीफा बना था कब, ये ध्यान रखो मेरी बात, ठीक है। फीफा कब बना था? फीफा बना था 1904 में। कब बना था? 1904 में बना था, पेरिस फ्रांस में इसको बनाया गया था उस टाइम पे, ठीक है। फ्रांस में बनाया गया था, पेरिस में 1904 में। इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? ज्यूरिख।
एज यूजुअल मोस्टली जो हेडक्वार्टर मिल देंगे आपको वो स्विट्जरलैंड में मिलेंगे। तो इसके कहाँ पे है? ज्यूरिक में, याद रहे कहाँ पे है? जेनेवा, बहुत सारी जगह हेडक्वार्टर मिलेंगे आपको जेनेवा में, लेकिन ज्यूरिक स्विट्जरलैंड में इसके हेडक्वार्टर है फीफा के। 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था किसने कंडक्ट कराया था, कौन सी कंट्री थी मेरे भाई? वो थी कतर। कतर ने कराया था। किसने जीता था मेरे भाई? वो वो जीता था अर्जेंटीना ने। किसको हराया था? दोबारा से ये फ्रांस आ गया, फ्रांस को हराया था मेरे भाई, फोर टू से हराया था। कितने से हराया था? फोर टू से हराया था फ्रांस को। और अर्जेंटीना इसी के साथ कितनी बार वर्ल्ड कप जीतने वाला बन गया, फीफा वर्ल्ड कप जीतने वाला? तीसरी बार, तीसरी बार जीता था अब की बार अर्जेंटीना ने, ठीक है। अब इससे रिलेटेड बात ही चल रही है तो पहला फुटबॉल वर्ल्ड कप था वो कब कराया गया था? वो कराया गया था 1930 में। याद रहे ये चीज फालतू की नहीं है, एग्जाम में पूछी हुई है ये चीज, एग्जैक्ट आप सर्च कर लेना, पीवाईक्यू में पूछी हुई है। 1930 में पहला वर्ल्ड कप कंडक्ट कराया गया था फुटबॉल का, और कहां पे कराया गया था वो भी पूछा जाता है, तो वो एक साउथ अमेरिकन कंट्री है उरुग्वे, ठीक है। उरुग्वे में, पराग्वे उरुग्वे दो कंट्री एक जैसी राइम करती हैं, तो उरुग्वे में कंडक्ट कराया गया था 1930 में, ध्यान रहे आपको ये बात, ठीक है। और अब बात आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, आगे बात करते हैं टीसीएस की, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज टीसीएस। इन्होंने क्या किया है? Global AI centre for excellence. AI का मतलब क्या? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो बहुत ज्यादा न्यूज में है अभी, चैट जी, जीपीटी आप, आप बहुत कुछ सुन रहे होगे। तो global artificial intelligence centre for excellence ये इन्होंने ओपन किया है टीसीएस ने। कहां पे ओपन किया है? तो ये ध्यान रहे, अभी फ्रांस की बात कर रहे थे तो हम फ्रांस में ओपन किया, पेरिस में। Global AI centre for excellence कहां पे? पेरिस में, फ्रांस में अभी इन्होंने एस्टेब्लिश किया है टीसीएस ने, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने। बस इतना याद रखना आपको। हाँ एक बात और बता देता हूं, तो father of artificial intelligence है, स्टैटिक जीके का पार्ट है, डिस्कवरीज एंड इन्वेंशन का पार्ट है, उसमें एक अलग वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी ध्यान से सुन लो। फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बता किसको बोला जाता है? फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोला जाता है हमारा जॉन मैकार्थी को, जॉन मैकार्थी को। भाई हरियाणा से हूं, अगर प्रोनाउंसिएशन में कुछ गड़बड़ हो जाती है तो माफ करना या फिर समझ लेना। और एसएससी जैसे एग्जाम्स के लिए प्रोनाउंसिएशन की जरूरत नहीं है, ज्ञान की, नॉलेज की, कितना चीजों को आप जानते हो उसकी जरूरत है, प्रोनाउंसिएशन की जरूरत दूसरी जगह पड़ेगी, आपको उस पर भी काम करना चाहिए। लेकिन अभी आपकी प्रायोरिटी क्या है? अभी आपकी प्रायोरिटी एग्जाम क्लियर करना, ठीक है। तो प्रोनाउंसिएशन अलग चीज है, और कुछ चीज इनहेरिटेड होती है भाई। हरियाणा से हूँ तो कुछ चीज इनहेरिटेड रहेंगी, मैं इंग्लिश भी बोलूंगा तो उसमें कुछ ना कुछ हरियाणवी इन्फ्लुएंस आ ही जाएगा, हिंदी बोलूंगा उसमें भी आएगा, सबका ही होता है। आप किसी भी कल्चर से आए हो, पले बड़े हो, चाहे आप बिहार से हो या फिर तमिल हो या क्या तेलुगु हो, मलयाली हो, कहीं से भी हो आप, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ इन्फ्लुएंस होती है। इट्स ओके, कोई दिक्कत नहीं है। Be proud of your identity, ठीक है, इट्स ओके। और हमें प्रोफेशनल लेवल पे ये चीज़ें सीखनी है, वो सीखनी चाहिए, लेकिन इन चीज़ों को बिल्कुल इतना भी दिल से लगा लेना चाहिए कि किसी को जज ही करने लग जाओ आप, ठीक है। और करता तो करे जा बाढ़ में जा भाई, ठीक है। मैं किसी एक अरे गरे के लिए बोल रहा हूँ, ये अपने भाइयों के लिए नहीं बोल रहा, ठीक है। तो बात करते हैं अब आगे, आगे बात किसकी करेंगे हम? आगे बात करेंगे हाँ ये हो गया। 15 मई की बात करेंगे। 12 मई को मैंने क्या बताया था? इंटरनेशनल नर्सेज डे बताया था, याद रहे, इंटरनेशनल नर्सेज डे। 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे होता है, 12 मई को इंटरनेशनल नर्सेज डे होता है। Our nurses our future, Florence Nightingale मैंने आपको बताया। अब 15 मई पे पहुँच जाते हैं। नर्सेज क्या करती हैं? हमारी फैमिलीज का ध्यान रखती है ना, हमारे परिवार का ध्यान रखती है ना भाई। जब आप हॉस्पिटल में जाते हो तो आपके परिवार को बचाने के लिए ही तो हमारा ध्यान करती, केयर करती है। तो 12 मई के तुरंत 3 दिन बाद आ जाता है 15 मई, international day of families. International day of families celebrate किया जाता है हर साल 15 मई को। और अब की बार का जो थीम है वो है फैमिलीज एंड क्लाइमेट चेंज। इन्होंने क्या किया आपकी बार की फैमिलीज को क्लाइमेट चेंज के साथ जोड़ दिया। मतलब भाई फैमिलीज का क्या रोल होगा क्लाइमेट चेंज को ठीक कर, इस चीज को हैंडल करने में, टैकल करने में, क्योंकि आपको पता ही है कि क्लाइमेट चेंज क्या है। आज के टाइम भी जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो दिल्ली में 50 डिग्री के आसपास टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया, हीट वेव, लू चल रही है भाई खतरनाक, ठीक है। तो उससे रिलेटेड अब की बार हमारी जो फैमिलीज का कंट्रीब्यूशन हो सकता है उस चीज को इंप्रूव करने में, उस चीज को बेटर करने में, इनहांस करने में, फैमिलीज एंड क्लाइमेट चेंज अब की बार इसका क्या कर दिया गया, थीम बना दिया गया। 15 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज होता है, 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे होता है मेरे भाई, और उसके बाद 12 मई को होता है इंटरनेशनल नर्सेज डे, और नर्सेज ही हमारी फैमिलीज का ध्यान रखती है। तो 15 मई को क्या होता है, इंटरनेशनल फैमिलीज डे। अब बात करेंगे लॉरेंस वोंग की। लॉरेंस वोंग ये कौन है भाई, ये चीता कौन निकला यहाँ एकदम, लॉरेंस वोंग। तो लॉरेंस वोंग है हमारे सिंगापुर के नए पीएम, सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री बने लॉरेंस वोंग। बस इतना ही जानना इसके बारे में, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं जानना, ठीक है। सिंगापुर से रिलेटेड कुछ और बातें आएँगी तो मैं फिर बता दूँगा, लेकिन अभी से इतना ही जानना कि लॉरेंस वोंग को सिंगापुर का नया पीएम बना दिया गया है। ओके, अब बात करते हैं आगे भाई। हम्म, लॉरेंस वोंग हो गया, हम्म, ये आ गया। मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स। इन्होंने अब की बार क्या किया, अपना ढाई सौवा, टू फिफ्टीथ, ढाई सौवा अपना क्या फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया। मतलब इनको बने हुए 250 साल हो गए। मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स आपने कई बार अगर थोड़ा करंट अफेयर या पढ़ा ना, न्यूज वगैरह, न्यूज में रहता है ये। क्यों न्यूज में रहता है? क्योंकि शिप बिल्डिंग का काम करते हैं मेरे भाई। ये हमारे देश के लिए जो क्या पनडुब्बी चलती है नीचे, सबमरीन चलती हैं, उनको बनाने का काम करते हैं। तो नेवी से रिलेटेड अगर जब भी बात आएगी तो मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स का नाम लेना सही रहेगा, लेना पड़ेगा आपको, क्योंकि इनका बड़ा पुराना इतिहास है, 250 साल हो गए इनको बने हुए। और सबसे पहले ये कब बने थे? अंग्रेजों के टाइम पे। अंग्रेजों के टाइम पे 1774 में बने थे। ये भी पूछ सकते हैं क्योंकि हॉट टॉपिक है, अभी 250वां सेलिब्रेशन हुआ इनका, तो 1774 में बने थे, तो पूछा जा सकता है भाई। आपको हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से भी इसको देखना पड़ेगा। करंट अफेयर से ही टीसीएस क्या करता था, अभी नया वेंडर आएगा, कोई भी होता है एग्जामिनर मोस्टली क्या करता है कि आपका जो करंट अफेयर में जो करंट में न्यूज चल रही है ना, उसको हिस्ट्री से, जियोग्राफी से ऐसे रिलेट करके पूछ लेते हैं। जैसे पोर्ट कोई न्यूज में है तो उस पोर्ट को ही पूछ लेंगे। क्या पता आपने ट्रेडिशनली वो पोर्ट नहीं पढ़ा, लेकिन न्यूज में तो था भाई, आपने नहीं पढ़ा लेकिन उन्होंने पूछ लिया, आपको लगेगा कि ये तो करंट अफेयर का सेशन Current affair में तो मैंने पढ़ा ही नहीं, लेकिन वो एक्चुअल में पार्ट Current Affair का, इसलिए मैं Current Affair के साथ इन चीजों को भी रिलेट करता रहता हूँ, जरूरी है। एग्जाम दिया है, जीके सेक्शन में अच्छे नंबर निकाले हैं, एक्सपीरियंस है, सारी चीजों का पता है मेरे को, तो थोड़ा सा विश्वास करके चीजों पे चलो, सही बता रहा हूँ, ठीक है। और ये मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स की बात कर रहे थे, तो बना कब था? 1774 में बना था मेरा भाई, याद रहे। शिप बिल्डिंग का काम करता है, फिर ये सबमरीन वगैरह बनाते हैं। अभी इलेक्ट्रिक बोट भी लॉन्च की थी इसके उपलक्ष्य में, इन्होंने क्या किया था, इलेक्ट्रिक बोट भी एक लॉन्च की थी मुंबई में ही, ठीक है। और ये पीएसयू है, बताया ना मैंने आपको, पब्लिक सेक्टर यूनिट है ये, मतलब एक सरकारी कंपनी है जो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर आती है, ठीक है, ध्यान रहे, डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर आती है मझगांव सी डॉक शिप बिल्डर्स, ठीक है। तो आज का सेशन इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं। इसको रिवाइज कर लेना और अपने हैंड रिटन नोट्स बना लेना, चाहे छोटे छोटे फॉर्मेट में बनाना लेकिन बना लेना, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखो, ख्याल रखो, बिल्कुल रेलिवेंट कंटेंट के साथ आपको मिलूंगा। तब तक bye bye everyone, take care.